Hello guys and welcome back to my YouTube channel again. तो आज आप सभी लोगों का वापस से मैं Jayakaavy Gaming पर स्वागत करता हूं और मैं जो है आज डायमंड माइन करने के लिए निकल रहा हूं, लेकिन उससे पहले मैं खुद अपने लिए जितने भी diamonds पहले से हैं मेरे पास चेस्ट में, उससे एक पिकैक्स बनाऊंगा और उसको जो है एन्चेंट कर दूंगा फॉर्च्यून थ्री पर। और फॉर्च्यून थ्री जिनको भी नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, फॉर्च्यून थ्री एक एबिलिटी है और बहुत ही कमाल की एबिलिटी है जो कि पिकैक्स के साथ ही एन्चेंट हो सकती है और उसके सहारे आप एक ओर से तीन या चार मिनरल्स तक निकाल सकते हो, यानी कि एक कोल का ओर होगा तो उससे आप तीन या चार कोल्स तक निकाल सकते हो और ऐसे ही एक डायमंड के ओर से आप तीन या चार diamonds तक माइन कर सकते हो। तो इससे क्या होता है कि आपका टाइम सेव होता है और बहुत ज़्यादा diamonds भी मिलते हैं, यानी कि आपको एक डायमंड कहीं कहीं पे मिला है तो आपने अगर उस पर फॉर्च्यून थ्री की एबिलिटी लगा रखी है तो उससे आप तीन या चार diamonds तक पा सकते हो। तो बहुत ही कमाल की चीज़ है। तो चलिए अब हम डायरेक्ट चलते हैं डेजर्ट वाले इलाके पे, लेकिन सबसे पहले तो हमें देखना ये होगा कि हम एन्चेंट कैसे कर पा रहे हैं इसको। ठीक है, हो गया कम्प्लीटली। ठीक है, अब डेजर्ट वाले इलाके पे चलते हैं और यहाँ पर जो है हम लोग माइन करना स्टार्ट करेंगे और यहीं से माइन करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, और इसी डायरेक्शन में आप लोगों को चलना चाहिए क्योंकि सामने तक डेजर्ट है और डेजर्ट के नीचे बहुत ज़्यादा diamonds मिलते हैं। तो फ़िलहाल हम जो है नीचे की तरफ जा रहे हैं और थोड़े माइनस लेवल पर अगर आप चले जाते हो, माइनस लेवल वाले जगह पे चले जाते हो तो वहाँ पर आपको बहुत सारे diamonds मिलने के चांसेस हैं और जितने भी नीचे आप जाते जाओगे ना तो diamonds मिलने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ते चले जाएंगे। तो यहाँ पर देख लो भाई कहाँ कहाँ diamonds है और यहाँ पर थोड़ी दूर चलने के बाद तो हमें आयरन मिल सकता है, लेकिन आयरन के बाद जो है आपको डायमंड भी ज़रूर मिल सकता है। यहाँ पर देख लो आप कितने सारे जो है ये रेड स्टोन हैं, इनको आप अगर माइन करते हो तो बहुत सारे रेड स्टोन निकल जाएंगे। लेकिन मेरे को क्या है कि मतलब मुझ पे बहुत ज़्यादा रेड स्टोन है और मैं चेस्ट पे छोड़ के आया हूँ ऊपर की तरफ, तो कोई ज़रूरत नहीं है अभी रेड स्टोन की इतनी, मुझे ज़रूरत है तो सिर्फ एक डायमंड की। चलो आगे चलते हैं और देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को मिलेगा ज़रूर, बस आपको खोजना पड़ेगा इस पूरे केव को। चलो ये देखो, यह देखो भाई बहुत बढ़िया, ये यहाँ पे एक डायमंड मिला। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि इससे आप चार डायमंड कैसे निकाल सकते हो। तो भाई यहाँ पे मैंने जो, ठीक है, दो diamonds और मिले यहाँ पे और कुल मिला के मेरे पास चार diamonds हो जाएंगे। चलो नीचे की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि और क्या-क्या हमारे भाग में आता है, हमारे खेमे में आता है, वो आप लोगों के उसके ऊपर है, क्या बोलते हैं, ठीक है, आप लोगों के माइन करने की स्ट्रैटेजी के ऊपर डिपेंड करता है। तो देखो एक ओर से दो diamonds, और थोड़ी आगे चलते हैं हम लोग, तो एक ओर से दो diamonds निकाल सकते हो आप। बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है ये, ख़तरनाक नहीं कहूँगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और लाजवाब चीज़ है ये, और आपको सही मतलब आउटपुट दे देता है। और अगर आप पिकैक्स के साथ सिल्क टच लगा लेते हो तो आप डायमंड को पत्थर के साथ ही बाहर निकाल सकते हो, ठीक है। ये जनरली जो है, अगर आप सिल्क टच लगाते हो ना तो ये बस डायरेक्ट पत्थर के साथ ही डायमंड और को अपने साथ उठा के ले आता है, तो ठीक है, वो भी आप कर सकते हो। लेकिन अगर आपके इसमें फॉर्चून थ्री लगाया है तो आप सिल्क टच ना लगाओ, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। अब हम थोड़ी दूर और चलते हैं, और थोड़ी दूर और चलने के बाद आपको यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हो कितने सारे diamonds हैं। मैंने बहुत ज़्यादा माइन करा इसको और आप लोगों को अब दिखा रहा हूँ मैं। तो अभी मैं हूँ माइनस फिफ्टी नाइन लेवल पे और डेजर्ट एरिया के बिल्कुल नीचे। तो यहाँ पे मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि आपको डायमंड, diamonds जो है मिल जाए। तो देखो आपको जैसे भी करके वो यहाँ पे माइन करते हुए चले जाना है, और इनको भी इकट्ठे कर लेते हैं हम, अपने इन्वेंट्री में रख लेते हैं। फ़िलहाल देखता हूँ कि मैं आ, कितने diamonds और ये रैंडमली आते हैं, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है कि हर ओर से आपको दो मिले, किसी से तीन मिलेंगे, किसी से चार मिल जाएंगे, किसी से दो मिल जाएंगे। तो ये डिपेंड करता है, तो ये डिपेंड करता है, ठीक है। ये बिल्कुल ही मतलब एक मैं कहूँ कि बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल चीज़ है, आप भी कर सकते हो, बस थोड़ी सी मेहनत लगेगी आपको। शुरुआत में दो diamonds आप लोग अपने पास रखो, ऑब्सीडियन रखो और कैसे भी करके एन्चेंटिंग टेबल बना लो, वो चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर एक शुगर केन की फैक्ट्री, एंड then आपका काम हो जाएगा। बस लेदर का जुगाड़ कर लेना कैसे ना कैसे काउस वगैरह से, तो काम बन जाएगा आपका बहुत ही आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। फ़िलहाल हम थोड़ी सी दूर और चलते हैं, हो सकता है हमको बहुत ही अद्भुत और बहुत ही शानदार चीज़ें मिल जाए यहाँ पे। तो देख सकते हो कितने ज़्यादा diamonds इकट्ठे कर लिए यहाँ पे मैंने। तो ऐसे ही कर करके आप भी diamonds इकट्ठे कर सकते हो अपने पास, और वो चीज़ें जो है काम आने वाली है फ्यूचर में। जब भी आप चेस्ट प्लेट या फिर पिकैक्स या कुछ भी बनाओ उसको एन्चेंट कर देना। लेकिन हाँ, लेवल थर्टी की रिक्वायरमेंट चाहिए। और आप लोग देख सकते हो कि अभी मेरे पास है ट्वेंटी एट लेवल, तो काफ़ी ज़्यादा कम है अभी। तो ऐसे करके आप लोग माइन कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ बड़ी बेस्ट लगी मुझे। और चलो थोड़ी दूर और चलते हैं, एंड then हम लोग कुछ ना कुछ ज़रूर हम निकाल सकते हैं आउटपुट, ठीक है। तो गाइस बस आज के लिए यहीं तक था, और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आप लोगों को आई हो तो गाइस लाइक कर देना इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना मेरे यूट्यूब चैनल Jayakaavy Gaming को। मैं आपके लिए ऐसे ट्रिप्स, टिप्स एंड ट्रिक्स लाता रहूँगा हमेशा, ठीक है। सब्सक्राइब कर देना अगर आप लोग चाहो तो। एंड then मैं आप सभी लोगों से तब तक के लिए अलविदा कहता हूँ। मैं आता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे जल्द ही। बाय।